हेलो एवरीवन, कैसे हैं आप? मैं बिल्कुल अच्छी हूँ। आशा करती हूँ आप भी बहुत ही अच्छे से होंगे, मस्त होंगे, मज़े में होंगे और मेरा व्लॉग देख रहे होंगे। तो आज का जो व्लॉग है दोस्तों, स्टार्ट कर रही हूँ मॉर्निंग से। तो मॉर्निंग टू आफ्टरनून आज का रूटीन आपसे शेयर कर रही हूँ। तो यहाँ पर सबसे पहले उठते ही मैंने लगा ली है झाड़ू। तो सबसे पहले घर में मैं उठते ही लगाती हूँ झाड़ू। उसके बाद जो है किचन में आ गई थी और अभी टिल नाउ मैं नहाई नहीं हूँ, तो बाद में थोड़ी देर में नहाऊंगी। पहले मैं बेड टी बनाती हूँ क्योंकि पापा जी जो है बेड टी पीते हैं और मैं भी बेड टी ही लेती हूँ। तो यहाँ पर सबसे पहले गैस को साफ़ कर लिया है। साफ़ करने के बाद अच्छे से पूरी किचन में भी एक बार मैं कपड़ा मार देती हूँ। किचन वैसे रात को मैं क्लीन करके सोती हूँ, लेकिन फिर भी सुबह जो होता है ना, सफाई करनी चाहिए उठते ही थोड़ा सा। और इसके बाद दोस्तों मैंने जो है चाय चढ़ा दी है, चाय बना रही हूँ। और चाय बनाकर जो है ना, इसके बाद जो जो मैं करूँगी आज सारा रूटीन आपके साथ शेयर कर रही हूँ। तो व्लॉग पसंद आए तो लाइक, शेयर और सब्सक्राइब ज़रूर कीजिएगा। और चैनल पर बने रहने के लिए बहुत बहुत थैंक यू। चाय बन रही है दोस्तों, तब तक क्या करती हूँ मैं, देख लीजिए आप। सबसे पहले सुबह उठते ही ना एक तरफ जो भी काम होते हैं वो करती रहती हूँ और साथ साथ मशीन लगा देती हूँ, जिससे क्या होता है ना, कपड़े भी साथ साथ धुलते रहते हैं, तो फिर इजी रहता है कि काम भी हो जाता है और कपड़े भी धुलते रहते हैं। तो यहाँ पर मशीन लगाकर छोड़ दी है और देख लीजिए इतने तक मेरी चाय भी बन गई थी। तो पापा जी को चाय दे आई हूँ और अपनी चाय मैं ग्लास में ही पीती हूँ। हमेशा से ही, शुरू से ही मुझको हैबिट है कि मैं चाय जो है ग्लास में ही पीती हूँ। यहाँ पर सुनियो को देख लीजिए, वो भी उठ गया था, तो उसको भी जो है कुछ खाने को चाहिए होता है, सुबह उठते ही उठ जाता है तो, तो इसको भी अभी कुछ दूंगी। और सुनियो को खाना देने के बाद मैं नहाने चली गई थी, नहा कर आई हूँ और अब करने लगी हूँ पूजा। तो देख लीजिए आप, आरती कर रही हूँ, पूजा कर रही हूँ। और लड्डू गोपाल जी रखे हुए हैं दोस्तों मैंने, जैसा कि आप मेरे व्लॉग्स में देखते ही रहते हैं। तो लड्डू गोपाल जी को नहलाना धुलाना, उनका सारा जो सेवा पानी का काम होता है वो करती हूँ। और प्लस पूजा आरती वगैरह भी करती हूँ, भोग लगाती हूँ उनको। यहाँ पर टेरेस पर आ गई थी, तो फिर टेरेस पर जो है तुलसी मैया को जल दे दिया था और जोत लगाऊंगी।
और टेरेस पर भी दोस्तों मैंने जो है गार्डन बनाया हुआ है, काफ़ी सारे प्लांट्स हैं मेरे टेरेस पर। आप जैसे कि मेरे व्लॉग्स में देखते ही रहते हैं। तो आज रूटीन शेयर कर रही हूँ तो इसलिए शुरू से आपको सारी चीज़ें बता रही हूँ। उम्मीद करूँगी आपको व्लॉग पसंद आएगा। तो यहाँ पर पूजा करने के बाद एक लुक दे देती हूँ आपको अपने गार्डन का। देख लीजिए कितने सारे खूबसूरत से प्लांट्स हैं जो मैंने लगाए हुए हैं। अभी अभी दो दिन पहले नर्सरी गई थी तो वहाँ से भी कुछ न्यू प्लांट लेकर आई थी तो वो भी मैंने सारे लगा दिए थे। वीडियो आपके साथ शेयर किया था। अगर आपने नहीं देखा है तो लिंक डिस्क्रिप्शन में डाल दूँगी। तो यहाँ पर देख लीजिए वन बाय वन मेरे सारे ही प्लांट्स जो बहुत ही खूबसूरत लगते हैं। एक नज़र इन पर सुबह सुबह ज़रूर डालती हूँ। और रही इनको पानी देने की बात तो पानी जो है अभी क्या है ना, बारिश हो रही है तो उस वजह से गीले थे प्लांट्स तो इसलिए नहीं डाला था। तो यहाँ पर देख लीजिए कितने सुंदर लग रहे हैं सारे ही पौधे और मोगरे पर बहुत प्यारे प्यारे फूल आते हैं इन दिनों। ये देख लीजिए कुछ इस तरीके से मैनेज करी, करा हुआ है मैंने अपना गार्डन। बहुत ही प्यारा और बहुत ही खूबसूरत लगता है और थोड़ा सा टाइम देना पड़ता है गार्डन में आपको, तभी जो है खूबसूरत लगता है। तो वही मैं देती हूँ, जो भी टाइम मिलता है। संडे में एक बार ज़रूर प्लांट्स को देती हूँ ताकि इनकी मेंटेनेंस बनी रहे। आ गई थी दोस्तों अब नीचे किचन में तो आने के बाद रात को ही डिसाइड कर कर सोती हूँ मैं कि क्या सब्ज़ी बनानी है। तो अभी जो है सब्ज़ी काट रही थी मैं और विंटर में क्या होता है ना, रात को ही सब्ज़ी काट कर रख देती हूँ क्योंकि हरी सब्जियाँ ज़्यादातर बनती हैं, मेथी वगैरह सारी चीज़ें। तो लेकिन समर में सब्जियाँ जो होती हैं उतनी ग्रीन तो खा नहीं पाते हैं हम लोग, तो इसी टाइप की सब्जियाँ होती हैं जैसे तोरी हो गई, घिया हो गई या फिर करेले हो गए। तो आज करेले मैंने रात को ही कट करके रखे थे, तो उन पर नमक हल्दी लगा कर रखा था, तो आज कट करके करेले बना रही हूँ। यहाँ पर प्याज जो है वो कट करके जो है करेले मैंने छोंक दिए थे मसाले डालकर। तो ये वाले करेले भी आप ट्राई करके देखना, बहुत अच्छे लगते हैं, बहुत ही टेस्टी बनते हैं। मैं भरवा भी बनाती हूँ करेले, लेकिन इस तरीके से भी बना लेती हूँ कभी-कभी। करेले को क्या होता है ना दोस्तों, एक बार अगर आप बना कर रख देते हैं तो दो से तीन दिन आपके चल जाते हैं करेले। तो यहाँ पर जो है आज बैंगन बनाने का मूड था तो बैंगन काट लिए थे, उसके साथ आलू, तो आलू बैंगन की सब्ज़ी बना रही हूँ क्योंकि जो करेले हैं उनके साथ फिर एक सूखी सब्जी, तरी वाली सब्ज़ी सॉरी हो जाएगी। तो यहाँ पर करेले भी मेरे लगभग बनने ही वाले हैं, तो अच्छे से इनको मैंने जो है भून लिया था, तो थोड़ी देर में बनकर रेडी हो जाएंगे। यहाँ पर सब्जी कट करके रख दी थी, बस इसको भी अभी छोंक दूंगी। इसके साथ जो दोस्तों मैं डालती हूँ सब्जी में टमाटर, हरी मिर्च और अदरक, इसका जो है छोंक लगाती हूँ इस सब्ज़ी में, तो बहुत ही टेस्टी सब्ज़ी बनती है ये वाली भी। और कुकर में ही छोंक रही हूँ मैं इसे, वैसे आप कढ़ाई में भी बना सकते हैं, कढ़ाई में भी अच्छी बनती है। तो ज़्यादातर मैं कुकर में बना देती हूँ। सुबह एक तो क्या होता है ना, बहुत जल्दी होती है और थोड़ा बिज़ी टाइम होता है और सब लोगों का जाने का टाइम होता है, किसी को नाश्ता, किसी किसी को कुछ चाहिए होता है, तो सुबह सबका अलग-अलग रूटीन होता है। इस वजह से थोड़ा सा मैं जल्दबाजी के चक्कर में ना कई बार इस सब्ज़ी को तरीके बना देती हूँ। यहाँ पर जो टोस्ट देख रहे हैं ना आप, ये सैंडविच के तरीके से मैंने बनाया है तन्नू के लिए, क्योंकि तन्नू जा रही है सुप्रीम कोर्ट जाती है तन्नू, इंटर्नशिप उसकी स्टार्ट हो गई है, तो सुप्रीम कोर्ट जाना होता है उसको। तो सुप्रीम कोर्ट में क्या होता है, टाइमिंग का बहुत ध्यान रखना पड़ता है, आपको टेन ओ क्लॉक पहुंचना होता है और शाम का भी आपका टाइमिंग फ़िक्स होता है, तो इसलिए उसको फटाफट से मैं दे रही हूँ ये टोस्ट बनाकर जो वो खा रही है। और सॉरी उसका फेस मैं नहीं दिखा पाऊँगी क्योंकि उसको थोड़ा सा शर्म आती है, उसको अच्छा नहीं लगता, तो इसलिए नहीं दिखा पाती। और यहाँ पर आटा भी मैंने गूंद कर रख दिया है। साथ साथ परात को मैं साफ़ कर देती हूँ। रीज़न ये होता है दोस्तों, अगर आप साथ साथ ही बर्तन थोड़े थोड़े करते रहते हैं ना, अगर आप सिंगल हैंड हैं और आपकी कोई हाउस हेल्पर नहीं आती तो इस तरीके से आप काम को मैनेज कर सकते हैं। यहाँ पर बैठकर पानी पी रही हूँ और पानी हमेशा बैठकर ही पीना चाहिए क्योंकि तन्नू के जाने के बाद तसल्ली हो जाती है थोड़ी सी, उसे देकर भेज देती हूँ खाना, उसके बाद आराम से फिर बनाती रहती हूँ। यहाँ पर देख लीजिए मेरी सब्ज़ी बनकर रेडी हो गई है, तरी वाले आलू बैंगन, और यहाँ पर जो करेले हैं वो भी बन गए थे। इस वक्त दोस्तों दस बज रहे हैं और सब लोग जा चुके हैं और घर दिखा देती हूँ आपको मैं कैसा लग रहा है इस वक्त। बहुत मैसी मैसी सा हो रहा है पूरा ही घर, दिखाती हूँ मैं आपको। ये देख लीजिए, ये पापा का रूम है, पापा और कुशल दोनों यहाँ पर सोते हैं। ये पापा और कुशल का रूम है, तो पूरा ही जो चादर है ना पूरी बाहर निकली हुई है इस तरीके से, और बहुत ही गंदा रूम हो रखा था। तो इधर ये जा रहे थे, दिखा रही हूँ आपको बाहर। तो बस अभी इनके जाने के बाद जो है अब जो है क्लीनिंग का जो भी काम है वो स्टार्ट करूँगी। यहाँ पर देख लीजिए, ये जो मैं आपको दिखा रही हूँ ना गली में जो ये बैठे हुए हैं, ये बांके बिहारी जी के भजन गा रहे थे, तो सुनकर बहुत अच्छा लग रहा था। तो थोड़ी देर के लिए यहाँ पर खड़ी हो गई थी क्योंकि एकदम से ना जेंट्स जब घर से जाते हैं ना तो एकदम से भी ना झाड़ू नहीं लगानी चाहिए, सफाई नहीं करनी चाहिए, तो थोड़ी देर रुक कर फिर करती हूँ मैं सफाई। तो यहाँ पर ये जा चुके थे, उसके बाद जो है थोड़ा सा देर मैं बालकनी में खड़ी हुई, इधर उधर देखा।
और उसके बाद बस अब चलते हैं अंदर और घर का काम करेंगे। ये पोछा देख लीजिए, रात को ना बारिश हुई थी तो फिर हवा भी चली होगी तो उस वजह से ना नीचे गिर गया था। ये मैंने ग्रिल पे टांगा हुआ था। तो बस अब अंदर आ गई हूँ और घर की हालत देखकर एक बार तो चक्कर आ जाता है कि इस तरीके से इतना बिखरा हुआ है। तो पर वही है, करूँगी अभी धीरे धीरे। और यहाँ पर कपड़े भी धुल ही रहे थे। अभी जो मैंने सुबह मशीन लगाई थी ना, उसका एक लॉट भी नहीं धुला था क्योंकि उसमें टाइम काफ़ी लगता है मशीन में भी। तो मतलब मैं सुबह लगाती हूँ ना तो दोपहर हो ही जाती है। यहाँ पर देख लीजिए कितने सारे बर्तन पड़े हुए हैं, सब करने हैं, जिसमें कि मोटे जो बर्तन होते हैं ना, परात, कढ़ाई वगैरह, वो सब मैं कर लेती हूँ। लेकिन उसके बाद भी ना कुछ बर्तन जो हैं इस तरीके से रहते हैं। तो अब फटाफट से चलिए मांज लेते हैं बर्तन और सफाई करना करते हैं स्टार्ट। तो इस तरीके से दोस्तों मेरा रूटीन रहता है सुबह का, जो मैं आपके साथ शेयर कर रही हूँ। सुबह छः बजे से लेके दोस्तों अभी टेन पी ए एम हो रहे हैं और मेरा ये काम चल रहा है। तो अभी ये सब होने के बाद दिखाऊंगी आपको टाइम क्या हुआ है। तो यहाँ पर बस बॉटल भर रही हूँ सारी जो सुबह खाली हो जाती है, क्योंकि पानी बहुत लग रहा है, गर्मी इतनी है ना तो बार बार प्यास लगती है सबको। इस बार क्या है ना दोस्तों, मैंने मटका नहीं रखा है। पहले मैं गर्मी में, पिछली गर्मियों में मैंने मटका रखा हुआ था, हर टाइम पर ही रखती हूँ हर समर में, लेकिन इस बार नहीं रख रख पाई तो लेकर आऊँगी मटका। और यहाँ पर देख लीजिए किचन कर दिया मैंने क्लीन। और अब जो है ना, एक बार झाड़ू मैंने सुबह लगाई थी और अच्छे से ही लगा ली थी, नहीं तो अगर अच्छे से नहीं लगी होती ना तो फिर मैं दोबारा डीप क्लीनिंग करती हूँ अच्छे से लगा के फिर पोछा लगाती हूँ। लेकिन आज अच्छे से लगा ली थी तो फिर बस इसके बाद मैंने पोछा लगा लिया था पूरे घर में अच्छे से। और पोछा लगने के बाद आप देख लीजिए पूरा घर चमक रहा है, अच्छा लग रहा है और सुकून सा मिलता है जब इस तरीके से सफाई हो जाती है ना तो बहुत अच्छा लगता है। और यहाँ पे सारे ही प्लांट्स जो है ना, बारिश हुई थी इसलिए मुझे आज पानी नहीं देना पड़ा, लेकिन क्योंकि एक रूटीन मेरा ये भी रहता है कि फिर प्लांट्स को पानी भी देना होता है। तो बस लाइट कर दिया ऑफ और मशीन में रह गए थे पंद्रह मिनट, तो अभी पंद्रह मिनट थे। इसके बाद जब मशीन का काम हो जाएगा फिर ये कपड़े जो है वो मैं सुखा दूँगी। तो ये सब काम दोस्तों मेरा इस तरीके से चलता रहता है। मैं अभी नाश्ता करके बस अब आ गई थी बाहर बैल्कनी में कपड़े लेकर, जो कपड़े धुल गए थे एक लॉट, तो वो सुखा देती हूँ। और उसके बाद दूसरा जो लॉट है वो मैंने मशीन में डाल आई थी और ये वाला सुखा देती हूँ अभी। और सुखाने के बाद दोस्तों अभी जो टाइम हो रहा है ना वो हो रहा है सवा बारह का, तो सवा बारह यानी बारह पंद्रह हो रहे हैं। तो बारह पंद्रह पर ये सारे काम जो है मेरे निपट चुके हैं। और ये देख लीजिए, सुनियो को दोबारा से भूख लगी थी, उसको कुछ खाने को दे दिया था तो वो खाने लग रहा है। तो ये था दोस्तों मेरा मॉर्निंग टू आफ्टरनून रूटीन। कैसा लगा आपको वीडियो ज़रूर बताइएगा। पसंद आए तो चैनल को लाइक सब्सक्राइब ज़रूर कीजिएगा। Bye bye.